में उसमें दूसरों पॉइंट क्या है थॉमसं अधमाडल में ही वीडियो शाय रवेश उसको बराबर बताया था अब हम बात करेंगे next रदर फोर्ड मोडल के बारे में या फिर रदर फोर्ड नाभी कीले परिक्षन किया था उसके बारे में बात करेंगे हम बोलते हैं रदर फोड मॉडल या फिर रदर फोड नाभी किये परीक्षा रदर फोड मॉडल में देखेंगे यहां पर बहुत सारे देखेंगे हम दिखेंगे बात में पहले चीजों को समझीए तो रदर फोड में क्या किया था एक उनका है सबसे पहले experiment किस पर था एक gold की sheet पर था जो बहुत ही पतली थी बहुत थिन थी उन्होंने क्या क्या था alpha कणों के साथ experiment क्या था alpha कणों को वहां पर बंबारित किया था तो उसे क्या यहां पर क्या है केंद रखे तो क्या हुआ था जब उन्होंने अलफा कणों को निकाला तो बहुत सारे अलफा कड़ जो थे जाधा तर जो थे वह सीधे निकल गए लेकिन कुछ जो एलफा कड़ थे वह क्या हुआ अपने पाच से विचलित होते हुए नजर आए और जबकि कुछ जो थे वह वापस रिटन आ गए बहुत कम जो थे वह रिटन आ गए जैसे हम लगाएं दस हजार में से एक जो था वह वह वापस आया तो उससे क्या कंक्लूजन निकला उन्होंने कहा मतलब इससे क्या पता चल अब देटिव धनावेश है और जो अलफा कड़ होते हैं उसको हम दे चुके हैं वह भी धनावेशित कड़ है तो जब उस एरियास के आसपास से अलफा कड़ निकले होंगे जहां पर आपका केंद्रग है या फिर केंद्रग का जहां पर भी आकशित बल होगा तो वहां से क से के होगा विचलीथ हुए जबकि अगर हम देखें जो परमाणू का संपूर द्रवेमान होता है वो इसके केंद्रग में होता है तो जब आलफा कांड केंद्रग से टक्राए होंगे तो तक्रा कर ठोस मास से द्रवेमान से वापस अपने लौट आए तो उन्होंने क्या द आपने यही चीज़े सबसे पहले धियान रखनी है जो रदर फोर्ट थे उन होने के लिया था बहुत ही पतली सोनी की क्याग ली थी बहुत ही पतली शीट ली थी जिसकी अगर हम त्रिजार देखें मतलब जिसका जो नोट आई थी वह कितनी थी 10 is the power minus 4 mm यह चीज़ आपने ध एक्सपेरिमेंट किया तो वहां से बहुत सारे जो एलफा कड़ थे वह सीधे निकल गए सीधे गुजरते हुए निकल लेकिन कुछ अपने पास से विचलित हुए और बहुत ही कम वापस आए तो आपने देखें नोट क्या करना है हमने नोट यह लिखना है कि गोल्ड स्ट प्रशीन जो थे उन्होंने गोल्ड की बहुत पतली शीट ली जिसमें वह जिसक क्या है टैनेशी पावर मैनस फोर मिलीमीटर इसको साथ एक्सपेरिमेंट किया एलफा कड़ों को बंबारिद करके बंबारिद हुआ उसका तो उसमें उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाले फ कर थे वह सीधे निकल जाते हैं इस एक्सपेरिमेंट में पता चला कि अधिकांच जो एलफा कर थे अगर हम देखें कि अगर पर्मारू की जो तुरेज्या है वह 10 is the power minus 10 मानते हैं तो केंद्रक की यहां कितनी होगी 10 is the power minus 15 मतलब पर्मारू की तुलना में केंद्रक बहुत ह चोटा है तो फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या है कि जो बहुत अधिकांच जो एलफा कर थे वह सीधे निकल जाते हैं और दूसरा क्या है दूसरा पॉइंट है बहुत कम जो है वह अपने पाच से विचलित होते हैं तीसरा पॉइंट है हमारा कि बहुत ज्यादा कम जो है क्य नहां पर बहुत कम विचली थोंगे अपने पार्ट से और बाकी बहुत कम वापस आ जाते हैं तो यह अब इससे कंक्लूजन क्या निकलता है क्या पता चलता है वह नोट करेंगे फर्स देखेंगे कंक्लूजन में आप मतलब अधिकांच भाग जो है परमाणू का खाली है मतल देखें निकल जाते हैं उसके बाद आते हैं कुछ जो अलफा कण है वह अपने पत्स से विचलीत होते हैं इससे पता चलता है कि जो केंद्रक का जो पॉजिटिव चार्च है धनावेश है वह उसको क्या करता है प्रतिकशित करता है तीसरा पाइंट आप लिखेंगे बहु जब अलफा कण से टकराते हैं तो वह क्या करता है उसको वापस भेज देता है क्योंकि परमाणू का संपूर्ण द्रवेमान हम देखते हैं उसके केंद्रक में होता है यह सारी चीज़े जो है वह रदर फोर्ड से आपकी रिलेटिद हैं रदर फोर्ड मॉडल से अभी यहा साथ रदर फोर्ड के मॉडल को देखा तो आपने चीज़ों को नोट डाउन करना है अपनी नोट बुक में अच्छे से उनको रिवाइस करते रहना है किसी का कोई भी कोशन हो तो आप कमेंट में उसको पूछिए अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि है